चुनावी मौसम में आदर्च आचर सहिंता का पालन करवाने के लिए पूरे राज में पुलिस प्रशासन द्वरा जबरदस्त सक्ती की गई है जगे जगे नाके लगा कर वाहनों की कडाई से चेकिंग हो रही है सोनीपत में पुलिस को इस दोरान एक कार से भारी मातरा में कैश मिला है पुलिस के मताबिक एक क्रेटा कार से नोटों से भरा बैग मिला जिसमें 50 लाख रुपई नकत थे कार का ड्राइवर जब पैसे को लेकर कोई संतोष जनक जवाब नहीं दे सका तो पुलिस ने उसे हिरासत में ले लिया ड्यूटी मजिट्रेट दिलबाग सिंग ने बताया कि कैश को ट्रेजरी में जमा कर आयकर विभा को सूचित कर दिया गया है मामली में आगे की जांच अब इंकम टेक्स करेगी सिंग ने जबत पैसे के चुनाओं में इस्तिमाल करने की आशंकाओं से भी इनकार नहीं किया है अपने सुपर्वाइजर को फॉन कर दिया अब यह ऐसे है चेक नहीं करा लिए गाड़ी हमने अपने कब जिम लेकर एक साइड में खड़ी करा लिए फिर जो सुपर्वाइजर में बुला लिया उसके सामने हमने सारा कैस्ट चेक पचास लाक रुपे में लेगो काशे का लेकर जा रहे थे कौन थे जीन्द के थे और वो जो बता रहे हैं कि हम नवड़ा से ले आए हैं कोई प्लाट की रिजिस्ट्री के पैसे हैं और वो ले बताने की चुनाव के मदे नजर मतदाताओं के बीच पैसे और शराब बांटने के अकसर मामले सामने आते रहते हैं जिस पर रोक लगाने के लिए चुनाव आयोग की तरफ से विशे स्टी में गठित की गई हैं सोनी पत से सनी मलिक पंजाद केसरी टीबी अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद झाल झाल झाल